आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए। आज हम करने जा रहे हैं हमारे एट्थ एट्थ स्टैंडर्ड की साइंस की वर्कशीट नंबर 22, डेट है 16 DECEMBER। आज हम लाइट के बारे में बात कर रहे हैं और इसमें भी स्पेशली हम बात कर रहे थे मिरर इमेजेस की, और उसी के बारे में आज हम कुछ और बातें भी जानेंगे और स्पेशली आज हम पढ़ेंगे मल्टीपल इमेजेस के बारे में। आपको याद है जब हम हेयर ड्रेसर के पास जाते हैं तो हमारी कटिंग करने के बाद वो हमें हमारे पीछे के बाल दिखाता है कि कैसे कट हुए हैं, तो वो क्या करता है? वो करता ये है कि he and she makes you sit in front of a mirror after. वो करता ये है कि वो आपके पीछे लगे हुए शीशे के एंगल को इस तरीके से रखता है जैसे इस चित्र में रखा गया है। पीछे इस तरीके से वो अपने शीशे को रखता है आपके पीछे कि उस शीशे की इमेज सामने वाले शीशे में दिखाई देती है, और जो शीशा हमारे सामने रखा हुआ है, मिरर हमारे सामने रखा हुआ है, उसी मिरर में हम देख पाते हैं हमारे पीछे के बालों को। तो ये क्या था? ये ये हुआ कि जो मिरर हेयर ड्रेसर के हाथ में है उस पर लाइट स्ट्रक हुई और वहाँ से वो वापस चली गई और वापस जाकर सामने वाले शीशे पर टकराई, और फिर सामने वाले शीशे में जब वो टकराई फिर हमारी आंखों तक आई और फिर वो इमेज हमें दिखाई दी। और अब हम देख सकते हैं कि हमारे बालों की, पीछे वाले बालों की एक इमेज तो हेयर ड्रेसर के हाथ में जो है उस मिरर के अंदर है और दूसरी इमेज हमारे सामने वाले मिरर के ऊपर है। तो हमने ये देखा कि कैसे मिरर का एंगल चेंज करने से एक से ज़्यादा बार लाइट जो है वो स्ट्रक करके वापस जा सकती है और रिफ्लेक्ट कर सकती है, और ये रिफ्लेक्शन जो है मल्टीपल इमेजेस बनाता है। I hope ये आपको बात समझ में आ गई होगी। आपको याद है ना, हम जो भी चीज़ें देखते हैं वो देखते हैं रिफ्लेक्शन की वजह से। लाइट किसी चीज़ पर पड़ती है, स्ट्रक करती है और रिफ्लेक्ट करती है, वहाँ से वापस आती है और रिफ्लेक्ट करती है, हमारी आंखों में आती है वो रोशनी और फिर हमें वो चीज़ दिखाई देती है। तो होता ये है कि ये जो मल्टीपल इमेजेस बनती है, लाइट एक जगह से स्ट्रक करती है, रिफ्लेक्ट करती है, वापस जाती है, फिर दोबारा दूसरे मिरर पर स्ट्रक करती है, उस पर टकराती है और फिर वहां से रिफ्लेक्ट करती है, फिर तीसरे मिरर में या दूसरे मिरर में जाती है, जाकर फिर स्ट्रक करती है और रिफ्लेक्ट करती है। इस तरीके से वो बार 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 रिफ्लेक्ट करती जाती है और अलग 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 मिरर में वो दिखाई देती है। एक ही चीज़ कई बार दिखाई दे सकती है केवल एंगल को चेंज करने की वजह से या एंगल का ध्यान रखने की वजह से। तो फिलहाल मैंने आपको बता ही दिया है कि हमें जो कुछ भी दिखाई देता है वो क्यों दिखाई देता है, इसलिए दिखाई देता है The reflect light rays can be reflect again if incident और another mirror and form multiple image. ये मैंने जो आपको बताया वहीं लिखा है कि वो मल्टीपल इमेज बनाते हैं और उसके बाद उन्होंने ये भी बता दिया है कि ये क्यों होता है, एंगल की वजह से होता है कि उसको किस एंगल पर मिरर को रखा गया है। साथ में और कुछ बातें यहाँ पर बताई गई हैं। पेरिस्कोप जिसके बारे में आपने लास्ट टाइम क्लास में पढ़ा था, सिक्स स्टैंडर्ड में पढ़ा था, मैं एक बार रिवीजन के तौर पर यहाँ पर दिया गया है और मैं आपको बता देती हूँ कि पेरिस्कोप में हम टू प्लेन मिरर्स का यूज़ करते हैं और इसका यूज़ करते हैं ताकि हमें दूसरी चीज़ें दिखाई दे सकें जो हमारे सामने नहीं भी हैं। एग्जाम्पल के लिए सबमरीन में, टैंक्स में और सोल्जर्स अपने बंकर्स में इनका इस्तेमाल करते हैं ताकि जो चीज़ उनके बिल्कुल सामने नहीं है वो उनको दिखाई दे सके, क्योंकि एक एंगल जो चीज़ मिरर में पड़ रही है उसका एंगल को चेंज करके रखते हैं तो दूसरे मिरर में पड़ती है और फिर इस तरह से तीसरे मिरर में पड़ती है और फिर उसे देखा जा सकता है। तो अगर टू प्लेन मिरर्स को सेट किया गया है इस हिसाब से कि वो पिक्चर यहाँ से कोई आ रहा है वो हमें दिखाई दे सके, तो ये पॉसिबल है। और ये जो टू मिरर्स की हेल्प से बनाया जाता है इसको बोलते हैं पेरिस्कोप। अब हम कैली, कैलिडोस्कोप की बात कर रहे हैं। इसमें हम बहुत सारी मल्टीपल इमेजेस को देख सकते हैं और इसको बनाते कैसे हैं अभी फ़िलहाल हम उस तरफ बढ़ते हैं मल्टीपल इमेजेस बनाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस एक्टिविटी को। यहाँ पर हमें रिक्वायर्ड मटेरियल दिया गया है। हमें प्लेन मिरर की थ्री स्टेप्स चाहिए और थ्री स्ट्रिप्स चाहिए और थ्री स्ट्रिप्स के अलावा हमें चाहिए होंगे two triangle triangular glass pieces, glass मतलब वही शीशे के टुकड़े, और साथ में कार्ड शीट भी चाहिए और सेलो टेप भी चाहिए। अब हमें करना क्या है, करना हमें सिर्फ इतना है कि फटाफट जैसे पिक्चर में दिया गया है, फिगर में दिया गया है, उस तरीके से हमें जो हमारे पास प्लेन मिरर स्ट्रिप्स हैं उनको ज्वाइन करना है रेक्टेंगुलर के साथ, जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं। उसके बाद हमें जो हमारा रबर बैंड है उसकी हेल्प लेकर ट्रायंगुलर ट्यूब के साथ ट्रायंगुलर ट्यूब के साथ फिक्स करना है, ट्रायंगुलर ट्यूब को सिलेंडर ट्यूब के साथ, और इसको फिक्स करके हमें टू ट्रायंगुलर ग्लास प्लेट को कवर करना है वन ग्लास प्लेट के साथ ट्रेसिंग पेपर की हेल्प से। देन आप इन पिक्चर्स की हेल्प लेकर इसको आगे कर सकते हैं और इस मतलब इसको पूरा बना सकते हैं। जहाँ पर हमें क्लियर ना हो तो उसको कैसे हमें उसको चिपकाना है या कैसे बनाना है, तो इसको आप ध्यान से पिक्चर्स को देखकर बना सकते हैं। उसके बाद हमें ये करना है कि place one of triangular glass plate at one end of the tube such that it is a little inside the tube. हमें जो हमारे पास ट्रेंगुलर ग्लास है, प्लेट, ग्लास प्लेट है एट वन एंड, पहल उसके एक छोर पर से हमें ग्लास प्लेट को दूसरे सिरे पर एक और ग्लास प्लेट लेनी है और अंदर की तरफ, ट्यूब के अंदर की तरफ, थोड़ा सा अंदर की तरफ, a little inside the tube के थोड़ा सा अंदर की तरफ हमें लगाना है। और उसके बाद हमें जो हमारे पास चूड़ियाँ होती हैं उनके छोटे छोटे टुकड़े, जो कलरफुल टुकड़े होते हैं, उन कलरफुल टुकड़ों को इसके ऊपर रखना है, इसके ऊपर प्लेस कर देंगे हम इसे। और उसके बाद हम इसको कवर कर देंगे ट्रेसिंग पेपर के साथ। Then हमें क्या करना है, करने के बाद कार्ड शीट के एक टुकड़े के साथ हमें पूरी ट्यूब को दूसरे छोर को भी कवर करना है। और कवर करने के बाद हमें एक सेंटर में होल करना है और होल करने के बाद उस होल से ही हमें अंदर की तरफ देखना है और हम देखेंगे कि हमारा कैलिडोस्कोप प्रिपेयर हो गया है। उसके अंदर जब हम देखेंगे तो हमें उसके अंदर मल्टीपल इमेजेस दिखाई देंगी जो हम देखना चाह रहे थे। और इस तरीके से बन गया है हमारा कैलिडोस्कोप। तो चलो अब देखते हैं आज की क्वेश्चन आंसर की तरफ हमने क्या सीखा और क्या क्या आज हमसे जानने की कोशिश की जा रही है हमारे वर्कशीट के थ्रू या हमें सिखाने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले हमसे पेरिस्कोप पूछा गया है तो टू मिरर्स को लेते हैं, प्लेन मिरर्स को, और एंगल में सेट करते हैं ताकि हमें दूर की चीज़ें दिखाई दे सके जो हमारे बिल्कुल सीधे सामने की तरफ नहीं भी हैं। तो इनका यूज़ करते हैं सबमरीन में, टैंक्स में और सोल्जर्स अपने बंकर्स में। Then second question हमसे पूछा गया है कि हेयर ड्रेसर जब हमारे हेयर को ट्रिम कर देता है तो ट्रिम करने के बाद हम उन्हें कैसे देख पाते हैं जबकि वो हमारे पीछे की तरफ हैं। तो बहुत सिंपल है, हमने अभी भी पढ़ा ही था, कुछ भी नहीं। After the hair cut a mirror is placed on our back side. With the help of this second mirror we can see the front mirror how our hair is cut. तो अब बढ़ जाते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन में हमें कैलिडोस्कोप को इस का कंस्ट्रक्शन बनाना है, बताना है पूरा। और ये पूरा कंस्ट्रक्शन हमें बताया ही गया था हमारी वर्कशीट में, मैंने पूरा कंस्ट्रक्शन यहाँ आपके लिए लगाया हुआ है, अब यहाँ से आराम से लिख लीजिए। और अब बढ़ जाते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि टू प्लेन मिरर्स लिए गए हैं और पैरेलल रखा गया है इनको, और ये दोनों एक दूसरे से 40 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे रखे हैं और रखने के बाद उनके बीच में एक मोमबत्ती को रखा गया है, कैंडल को रखा गया है और हमसे पूछा गया है कि इमेजेस कितनी इमेज बनेंगी। तो हमें लगेगा तो वैसे शायद दो ही इमेज बनेंगी, लेकिन ये डिपेंड करेगा एंगल पैरेलल रखे गए हैं तो इसलिए उसकी मल्टीपल इमेजेस बनेंगी। तो इसका आंसर है मल्टीपल इमेजेस।
will form. तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। I hope कि इससे आपको आपका होमवर्क करने में हेल्प मिली होगी और साथ में आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। My dear students, अगर आप चाहते हैं Maha Adhyayan आपके लिए इसी तरह वीडियोस लाता रहे और आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता रहे, आप काम अपना आसानी से कर सके, तो इसके लिए ज़रूरी है कि चैनल चलता रहे और उसके लिए ज़रूरी है आपके लाइक, शेयर्स और सब्सक्राइबर्स चैनल पर बढ़ते रहें। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, हो सके तो शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए। आपकी वीडियो के ठीक नीचे रेड कलर से लिखा हुआ है सब्सक्राइब, उसे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही उसका कलर चेंज हो जाएगा और अब वहाँ लिखा होगा सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं ऐसे ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। नम, नमस्कार और धन्यवाद।